आज हम डिस्कस करेंगे GST on renting of motor vehicle services असेसी के पास दो option होते हैं एक 5% GST का दूसरा 12% GST का यदि असेसी 5% की GST option चूज करता है तो उसको केवल एंड केवल एक परकार की input मिलेगी जो उसकी input services होगी renting of motor vehicle मतलब किसी से गाड़ी किराय पे लियो उसी की input मिलेगी कुछ जो रस्टिकेशन होती है वो blocked credit वाली उसको छोड़ गए तो आएस जानते 5% का option सेसी चूज करता है तो GST किस परकार लगेगी यदि supplier body incorporated है मतलब जो renting वाले service दे रहा है वो body corporate है तो और recipient है वो भी body corporate है तो reverse charge लगेगा और यदि response other than body corporate है तो forward charge लगेगा जो supply दे रहा है वो GST देगा और आईए अपन जानते 12% की GST rate चूज करता है तो always forward charge लगेगा जो supply of service दे रहा है उसी को GST देनी है 12% की rate से वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करें और ज्यादा से ज्यादा share करें और channel को subscribe करें धन्यवाद